नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का study 99 percent YouTube channel पर। दोस्तों, इस video में हम लोग discount nikalna सीखेंगे। तो देखिए, क्वेश्चन है आपका, एक वस्तु का दाम है पंद्रह सौ निन्यानवे रुपया और उस पर छूट है तेईस परसेंट का, ठीक है। तो वह वस्तु कितने में मिलेगी, बहुत ही ध्यान से समझिएगा आप लोग। देखिए कैसे सॉल्व करते हैं इसको, ठीक है। तो देखिए, वस्तु का दाम है पंद्रह सौ निन्यानवे और उस पर छूट है तेईस परसेंट। तो हम लोग निकाल लेते हैं कि तेईस परसेंट छूट है तो कितने रुपया छूट है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, पंद्रह सौ निन्यानवे का पंद्रह सौ निन्यानवे का तेईस परसेंट निकालेंगे, ठीक है। पंद्रह सौ निन्यानवे का तेईस परसेंट, देखिए पंद्रह सौ निन्यानवे का तेईस परसेंट निकालेंगे तो हम लोग को पता चल जाएगा कि पंद्रह सौ निन्यानवे रुपया की वस्तु है तो उसमें कितना रुपया हमको छूट मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर निकालते हैं हम लोग छूट, तो क्या करेंगे, पंद्रह सौ निन्यानवे लिखेंगे, का का मतलब होता है गुणा, तो यहाँ पर लिख देंगे गुणा का चिन्ह, ठीक है। यहाँ पर देखिए तेईस परसेंट है तो लिखेंगे तेईस, और यहाँ पर परसेंट भी है तो परसेंट को हटाने के लिए नीचे लिख देंगे सौ, ठीक है। अब क्या करेंगे दोस्तों, देखिए यहाँ पर पंद्रह सौ निन्यानवे है गुणते तेईस बटा सौ। आप चाहें तो तिर्यक काट भी सकते हैं, लेकिन तिर्यक नहीं कटेगा। तो क्या करेंगे, ऊपर का ऊपर गुणा कर लेंगे, पंद्रह सौ निन्यानवे का तेईस में गुणा कर लेंगे, ठीक है। जितना आएगा उसके बटा नीचे लिख देंगे सौ। तो यहाँ पर हम लोग गुणा करा लेते हैं पंद्रह सौ निन्यानवे में तेईस का, देखिए कितना आता है, ठीक है। बहुत तेज गुणा करेंगे हम लोग, तीन नवा सत्ताईस को सात हासिल दो, फिर गुणा करेंगे तीन नवा सत्ताईस और हासिल दो उनतीस को नौ, हासिल बचेगा आपका दो, फिर तीन पचे पंद्रह दो सत्रह हासिल एक, फिर तीन एकम तीन हासिल एक चार, फिर गुणा कराएंगे इस दो का, दो नवा अठारह को आठ हासिल एक, फिर दो नवा अठारह हासिल एक को उन्नीस, फिर हासिल बचेगा एक, फिर दो पचे दस हासिल एक ग्यारह, फिर हासिल बचेगा एक, फिर दो एक कम दो हासिल एक तीन, इसको जोड़ लेंगे। देखिए यहाँ पर हो जाएगा सात, फिर यहाँ पर आठ और नौ हो जाएगा सत्रह, सत्रह को लिखेंगे सात, हासिल बचेगा एक, फिर यहाँ पर देखिए नौ सात हो जाएगा सोलह, फिर हासिल एक सत्रह को सात, हासिल बचेगा आपका फिर एक, फिर यहाँ पर चार एक पाँच और हासिल एक छः, और यहाँ पर तीन, कितना हो गया छत्तीस सात सौ सतहत्तर। तो लिख लेंगे क्या, यहाँ पर भी लिख सकते हैं, इसका इसमें गुणा कराएं तो आया कितना छत्तीस सात सौ सतहत्तर, और नीचे क्या है बट्टा में सौ, तो इसको लिख देंगे सौ। अब दोस्तों देखिए बहुत सिंपल हो गया है, छत्तीस सात सौ सतहत्तर को आप क्या लिख सकते हैं, देखिए नीचे सौ है ना, दो जीरो है तो आप इधर से एक दो अंक के बाद यहाँ पर दशमलव लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लगा देते हैं हम लोग तीन सौ सड़सठ, यहाँ पर दशमलव लगाएंगे तो दशमलव फिर दो ठो सात, ये हो गया आपका कि ये कितना हो गया, यानी तीन सौ सड़सठ रुपया और सतहत्तर पैसा, ये आपको छूट मिल गया, ठीक है। तो क्या करेंगे, देखिए पंद्रह सौ निन्यानवे रुपये की वस्तु में आपको तीन सौ सड़सठ रुपये और सतहत्तर पैसे का छूट मिल गया है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसमें से इसको घटा देंगे तो पता चल जाएगा कि वह वस्तु कितने में मिलेगी। तो चलिए घटा लेते हैं। यहाँ पर लिखेंगे पंद्रह सौ निन्यानवे और इसमें से घटाना है आपको इसको तीन सौ सड़सठ दशमलव सात सात को। तो इसको लिखेंगे कैसे, देखिए यहाँ पर दशमलव, यहाँ पर दशमलव पढ़ना चाहिए आपको। ये तीन सौ सड़सठ को यहाँ से लिखना शुरू करेंगे, तीन सौ सड़सठ, फिर यहाँ से दशमलव, फिर इसके बाद ये जो दो ठो सात है इसको लिख लेंगे, ठीक है। दशमलव का इस तरह घटाया जाता है, ठीक है, दशमलव के घटाने को। और देखिए यहाँ पर, यहाँ पर कोई संख्या नहीं है तो आप क्या करेंगे, दशमलव के ऊपर दशमलव लिख देंगे और इधर दो ठो जीरो लिख सकते हैं, ठीक है। अब घटाते हैं हम लोग, देखिए यहाँ पर जीरो है, जीरो में से सात नहीं घटेगा तो क्या करेगा, ए भी जीरो है, तो देखिए ए इसको हासिल देगा, फिर ए इसको हासिल देगा, ठीक है। तो ए इसको हासिल देगा तो हो जाएगा दस, फिर ए इसको हासिल दे देगा तो ए हो जाएगा दस, दस में सात जाएगा तीन, ए दस हो गया था, एक हासिल दे चुका है तो कितना हो गया नौ, नौ में सात जाएगा दो, और ए भी हासिल दिया था तो ए कितना हो जाएगा आठ, आठ में सात जाएगा एक, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर नौ है, नौ में से छः जाएगा तीन, फिर यहाँ पर पाँच है, पाँच में से तीन जाएगा दो, और यहाँ पर एक है तो एक लिख देंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे दोस्तों, दशमलव के नीचे ही दशमलव लगा देंगे, ठीक है। इसके सीध में दशमलव है तो यहाँ पर दशमलव लगा देंगे, ठीक है। कितना आ गया आपका, यहाँ पर लिखते हैं हम लोग बारह इकतीस, बारह इकतीस दशमलव दो तीन, यानी कि वह वस्तु कितने रुपए में मिलेगी, बारह सौ इकतीस रुपया और तेईस पैसे में, ठीक है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप लोग discount nikalna सीख गए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।